वो परमेष्टि तक पहुंच गया। स्वामी विवेकानंद बताते थे, एक बड़ा पहाड़ है, चारों तरफ से लोग उस पर चढ़ रहे हैं। जब चढ़ाई पर है तब प्रत्येक दूसरे को देखता है, वो कहता है कि अरे वो उधर से आ रहा, उधर तो बहुत सारे कांटे कुटे हैं, यहां से अच्छा है, मैं जा रहा हूं, यही रास्ता सही है, उसका गलत है। वो भी देखता है, वो कहता है कि वो रास्ता अच्छा है इसलिए वो जा रहा है, लेकिन आगे फिसलन है, वो गिर जाएगा, मुझे मालूम था वो गलत रास्ता है, मैं सही रास्ते पर काटे तो क्या हुआ, सही रास्ता है, इधर से ही जाऊंगा। ऐसा वो कर रहे थे। क्वचित एक दूसरे को अपने रास्ते पर लाने के लिए जाकर उसको खींचते थे, फिर मारपीट होती थी, सर फूटते थे, गिर पड़ते थे, ये चल रहा था। लेकिन एक व्यक्ति शिखर पर पहुंच गया और शिखर पर पहुंचने के बाद उसने देखा, देखा तो उसको पता चला कि रास्ते सबके अलग-अलग है, लेकिन सब देर सबेर यहीं पर आने वाले हैं। और इसलिए वो वहां से कहने लगा, देखो भाई थोड़ी जल्दी करो, रास्ता जो तुमने चुना है उस पर ठीक से चलो, दूसरे भी चल रहे हैं उनको वैसा चलने दो, उनको डिस्टर्ब मत करो, सब लोग यहीं आने वाले हैं। अपना हिंदुस्तान, अपना हिंदू राष्ट्र, अपना हिंदू समाज, हिंदू धर्म, हिंदू संस्कृति उस चोटी पर पहुंच गए। वहां पर से उन्होंने देखा तो उनको ये बात समझ में आ गई। ये समझदारी पूरी मानवता के लिए विहित है। इसको ग्रहण करने से ये हमारा स्वत्व है, इसको ग्रहण करने से ही मानव जाति को सुख मिलेगा। हमको वो करना चाहिए। ये जो परिस्थितियां दिखती है और उसमें छोटे-छोटे कारणों में हम एक दूसरे के सर फोड़ते हैं, ये ठीक है क्या? हम भूल जाते हैं, हम एक देश के, हम भूल जाते हैं सबको रहना है, हम भूल जाते हैं सबको साथ रहना है, हम भूल जाते हैं सबको एक ही जगह पहुंचना है। ये बिना भूले करना, और ये अगर करना है तो संयम बरतना पड़ेगा।